नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मेगराज वर्मा और स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल मेगराज के रामबा टोटके में मित्रों आज पूरा भारत वर्स तीवाली के अगली सुबा गोवर्धन पूजा मनाते हैं जिया मित्रों पूरानिक कथाओं के अनुसार यह प्रथा द्वापर युग से ही ब्रज से आरंब हो चुका था धीरे धीरे आज ये पूरा भारत वर्स इस गोवर्धन पूजा को मनाते हैं ऐसे पूरानिक कथाओं में यह कहा गया है कि इस दिन भगवान स्री कृष्ण ने पूरे ब्रज को भारी बारिस जो की इंद्र के नाराज होकर के किया जाने वाले भारी बारिस से बचाने के लिए स्यम भवान कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली से पूरे गोवर्धन पूराणत को उठा लिया था और पूरे ब्रजवासी को इस भारी बारिस से बचाया था और इसे दिन भवान स्री कृष्ण ने इंद्र के घमंड को भी चकना चूर किया था तो मित्रो इस दिन ये बहुत ही सुभ दिन माना गया है और इस दिन गव माता का पूजा किया जाता है तो मित्रो इस दिन हम कुछ ऐसे ही कुछ उपाय करके अपने घरों में सुक सम्रिधिल आ सकते हैं धन की कमी को पूरा कर सकते हैं चो भी हमारी मनों कामना है उसे पूरा कर सकते हैं या मित्रो होता है कहा गया है कि इस दिन गवर्धन पूजा के दिन अगर कोई द्यखती दुखी रहता है उनका मन दुखी है तो पूरे साल भर तक वा दुखी ही रहता है इसलिए इस दिन अनकूट का भी पर मनाया जाता है और बड़े ही प्रसंद मन से गव माता का पूजा करना चाहिए और उस दिन मन को हमेशा प्रफलित और खुच रखना चाहिए अगर मित्रों आपके घर में किसी प्रकार की पैसे की कमी है या पैसा कमाते हैं लेकिन आपके घरों में पैसा रुपता नहीं है खर्चा बहुत हो जाता है घर में तनाओं की इस्थिति है घर में सुक्सांती नहीं है ऐसे जो भी समस्याएं हैं या आपकी सोजोरी खाली रहती है तो ऐसे तिजोरी को भरने के लिए हमेशा उसमें भंडार को भरे रखने के लिए क्योंकि इस दिन किया हुआ उप बहुत ही जल्दी प्रभाव दिखाने वाला है तो मित्रों करणा क्या है बड़े ध्यान से सुनियेगा तो मित्रों मेरे दोरा बता हुए टोटके अगर आप लोगों को अच्छे लगते होंगे तो मेरी इस टोटके को लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे ऐसे ही सभी टोटकों से जूनना चाहते हैं तो मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बगल में जो बेल आइकान का बटन दिया हुआ है उसे दबाकर आणवाली आपसन को जरुद दबाईएगा तो करना क्या मित्रों गोवर्धन पूजा के दिन गव माता को इस नान करा लिजिए इस नान कराने के बाद तिलक लगा दीजिए धूप दीप दिखा करके गव माता का पूजा कीजिए पूजा करने के बाद में कुछ फल जो भी बन सके खिला दीजिए और गव माता के खाने वाली चारा को गव माता को खिला दीजिए खिलाने के बाद आप गव माता का साथ बार परिक्रमा कीजिए साथ बार परिक्रमा करने के बाद गव माता के जो खुर पैर का जो खुर है उस खुर के नीचे का मिट्टी को उठा लीजिए और उस मिट्टी को पराम करके एक काच की सीसी में रख लीजिए और रखने के बाद अपने घर के तीजोरी में जहां पैसा रखते हैं वहां रख दीजिए इस उपाय को करने के बाद देखें कमित्रों घर में सुकसानती आएगी जो खर्चा पैसा रुपता नहीं था वो पैसा रुपने लग जाएगा घर में पैसा के कमी जो है वो दूर हो जाएगा यह बहुत जल्दी प्रभावत दिखाने वाले और राम बाट टोटके है मित्रों इस उपाय को आप लोग जरूर कीजिए और अपनी सभी समस्याओं को आर्थिक तंगी को दूर कीजिए तब तक लिमतरों आप लोग जहां भी रहे हसते रहे हमस्कुराते रहे अपने असपास सभाई रखिए और मुझे तेजे आग्या नमस्कार